ITM SLS Paroda University में टेराकोटा सिंपोजियम का आयोजन करवाया गया है जिससे जुड़ी हुई आज पत्रकार परिशक बुलाई गई थी और इस पत्रकार परिशक के दौरान इस कैम को लेकर ज्यादा जानकारी दी गई थी ITM SLS Paroda University जहाँ पर 20 नवंबर से लेकर 27 डिसमबर के दौरान टेराकोटा सिंपोजियम स्क्लप्चरर कैम का आयोजन करवाया गया है तमिलनाडू के 11 परंपरागत मिट्टी के कारीगर इसमें शिर्कत कर रहे है जिनकी अगुआई तांगय या वेलार कर रहे है जिन्हें भार का प्रदर्शन किया गया है यह ना टेराकोटा वो तमिलनाडू के पुडू कोटाई जिले की पारंपारिक कला है तब आज ITM SLS Paroda University के वर से पत्रकार परिशत बुलाई गई थी जिसके तहत इस कैम को लेकर ज्यादा जानकार या दी गई थी ITM SLS Paroda University की प्रेजिडेंट हमारे यहां 40 दिन तक टेराकोटा स्काप्चर कैम चलने वाला है और 40 दिन के बाद इसकी इग्जिबिशन होगी इस मूर्तिक अला में आप 5 फिट से लेके 15 फिट तक के स्काप्चर देख पाएंगे टेराकोटा में यह पहली बार होगा इस रीजिन में कि इतने भव्य स्कल्प्चर बनेंगे और यह बहुत खुबसूरत कला है जो हम कोशिश कर रहे हैं कि हर व्यक्ति तक पहुँचे चोटे बड़े और इस क्योंकि बड़ोदा तो एक कला का सेंटर है अल्रेडी हम चाहते कि यह भी उसमें शामिल हो और लोग इसको इससे अवगत हों इससे इसका साक्षात से देख सके इसको साक्षात रूप से बड़ी है वो इनकी स्पीड आप देखेंगे आके तभी इनिवर्सिटी में तो यह पांच फिट की मूर्दियां सिर्फ चार दिन में छेचे साथ सा हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए